नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। AKTU की तरफ से दोस्तों एक और सवाल का समझ लीजिए जवाब दे दिया गया है, वो मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। काफ़ी स्टूडेंट ये क्वेरी कर रहे थे कि मैंने अपना इवेंट सेमेस्टर में जो हमारा कैरी ओवर का पेपर था, मैंने उसका फॉर्म भरा था, फीस भी सबमिट की थी, तो वो क्या मुझे फिर से फॉर्म भरना पड़ेगा या मुझे फिर से फीस जमा करनी पड़ेगी। तो ये बात उन्होंने अपने एक सर्कुलर के माध्यम से बता दी है दोस्तों। तो इन्होंने इसमें बताया हुआ है कि जितने सारे पाठ्यक्रम हैं बीटेक बीआर्क वगैरह, इनके जो प्री फाइनल ईयर के छात्र हैं, प्री फाइनल ईयर के जो छात्र हैं जिन्होंने सम सेमेस्टर सत्र 2019-20 की परीक्षाओं में सम्मिलित होने हेतु अपना रेगुलर फॉर्म के साथ जो उन्होंने कैरी ओवर का भी फॉर्म भर के निर्धारित शुल्क जमा किया था, वो अपना अब ना ही उन्हें परीक्षा फॉर्म भरना पड़ेगा, ना ही उन्हें फिर से कोई फीस जमा करनी पड़ेगी। अपना जो उन्होंने कैरी ओवर के लिए उस विषय का जिस जिस विषय में उन्होंने फॉर्म भर दिया था, जिस विषय का उन्होंने परीक्षा शुल्क भी जमा किया था, उन्हें अब दोबारा ना उस विषय के लिए कैरी ओवर का फॉर्म भरना है, ना ही फीस सबमिट करनी है। तो ये उन्होंने उस अपनी तरफ से यूनिवर्सिटी ने साफ़ कर दिया है। तो मैं समझता हूँ काफ़ी स्टूडेंट की ये क्वेरी जो थी वो उन्होंने उनके उन्हें अपना जवाब मिल गया होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। धन्यवाद।